जबू कश्मीर में आतंकियों ने एक बार फिर अपनी काहरता का परिचे दिया है पुंच सिले में आर्मी जवान को गुरुवार को आतंकियों ने अगवा कर लिया राइफलमैन के नाम औरंग जेब बताया जा रहा है वो अपने घर एद की छुटिया मनाने के लिए जा रहा था उसे रास्ते से अगवा किया गया है नई दिली के लोग कल्लियान मार्ग परस्थित पीएम आवास के पास साथ जून को यूएफो देखे जाने की बात सामने आई है इस गटना ने सुरक्षा अधिकारियों के को चिंता में डाल दिया है लेकिन पोलिस अभी तक कुछ भी पता नहीं लगा पाई है ये आखिर वो अग्याद चीज थी क्या AIA डिमके के 18 विधायकों के सदसिता रद होने पर मदरास हाई कोट का बटा हुआ सा फैसला आया है हाई कोट के फैसले के बाद तमिलाडू सरकार सुरक्षित है और कोई उपचुनाओ भी नहीं होंगे हलाकि ये 18 विधायक अयोगी रहेंगे कोट के इस फैसले से दिनाकरन गुट के लिए राहत का फैसला नहीं लग रहा और अब इस मामले में मदरास हाई कोट की बड़ी बेंच फैसला करेगी दक्षन पश्यमानसून पुर्वोतर के अधिकांच हिस्से तक पहुँच चुका है भारीवारिश से त्रिपुरा और मिजोरम के कई इलाके डूब गए है त्रिपुरा में कम से कम चार लोगों की मौत की ख़बर है कई गाउं के डूबने की भी ख़बर बताई जा रही है प्रधान मुंतरी नरींदर मोदी अपने एक दिवसी दोरे पर आज सुबह पाकिसदान के ओर से लगातार हो रहे सीसफायर उलंगन को लेकर आज बड़ा फैसला लिया जा सकता है ग्रेमंतरी राधनाथ सिंग इस मुद्धे पर आज बैठक करने वाले है बताईए जा रहा है कि दिली में ग्रेमंतराले में होने वाली इस हाई लेवल मीटिंग में जमो कश्मीर के डीजीपी स्पी वैद भी शामिल होंगे दिली के मुखे मंतरी अर्विन के जिवाल के धरने के जवाब में बीजेपी भी मैदान में उतराई है बुद्वार दोपहर से सीम के जिवाल के दफ्तर के वेटिंग रूम में बीजेपी विधायकों का धरना जारी है खास बात ये है कि उन्हें आमादनी पाटी के बागी विधायक कपिल मिश्रा का भी समर्थन मिल रहा है यूरोपीय चैंपियन पुर्दगाल फीफा विश्व कप 2018 में शुकरवार को जब पडूसी स्पेन के खिलाफ अपने अभियान के शुरुआत करेगा तो सभी की निगायें क्रिस्टियानो रोनाल्डो पटिकी होंगी रोनाल्डो अपने चमकदार करियर से विश्व कप ट्रॉफी हासिल करने में संभलता ये आखरी प्रयास करेंगे उतर कोरिया के शाषक किम जोंग उनके साथ एतिहासिक मुलाकात से उतसाहिद अमेरीकी रास्पती डोनल्ड ट्रम्प ने स्वधीश लोटने के बाद इस बैठक का सकारात्म ट्वीट किया